Hello friend, welcome to the channel Solution. हमारे नए सीरीज का ये आज का दूसरा वीडियो है और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक मार्केटेड प्रोडक्ट Ampoxin 500 के फार्माकोलॉजी के बारे में। ये जो Ampoxin 500 है वो ओवरऑल एंटीबायोटिक कैटेगरी को रिप्रेजेंट करता है। इसके दो मेन एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट हैं, या इसे आप कह सकते हैं कि इसके दो सॉल्ट कॉम्बिनेशन हैं। पहला है आपका एम्पीसिलिन और दूसरा है आपका Cloxacillin. तो ये दोनों किस काम के लिए हैं, क्या इनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है, हम इसी के बारे में देखने वाले हैं। एम्पॉक्सिन एक ऐसा ड्रग है जिसे हम antibiotics की क्लास में रखते हैं। antibiotics कहने का मतलब है ऐसे ड्रग जो कि एंटी वर्क काम करते होंगे। एंटी मतलब आपको पता है ऑपोजिट, किसके रेस्पेक्ट में, बैक्टीरियल के होने की वजह से जो हमारे शरीर में इन्फेक्शन होता है, यानी कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, इसकी वजह से जो भी प्रॉब्लम हमारे शरीर में या शरीर के किसी हिस्से में होता है उसे हम कहते हैं बैक्टीरियल इन्फेक्शन। तो उसी बैक्टीरियल इन्फेक्शन को कम करने में हमारा जो Ampoxin 500 है एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अगर हम देखें एंटीबायोटिक क्लास का क्लासिफिकेशन, तो उसको क्लासिफाई करने के अलग-अलग तरीके हैं। उनके साइट ऑफ एक्शन के हिसाब से, उनके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के हिसाब से, उनके स्पेक्ट्रम के हिसाब से, उनके सिवियरिटी के हिसाब से, उनके केमिकल नेचर के हिसाब से, या उनके सोर्स ऑफ ओरिजिन के हिसाब से। हम आज की वीडियो में जो काम का है उनके बारे में हम बात करते हुए चलेंगे। यहाँ पे जो antibiotics है इसके दो क्लास आपको समझने चाहिए। पहला कि वो कितने स्ट्रेंथ वाले हैं, मतलब वो किल कर रहा है या स्टॉप कर रहा है उसके अकॉर्डिंगली। तो दो तरह के हम एंटीबायोटिक क्लासीफाई कर सकते हैं। पहला होता है बैक्टीरियोस्टैटिक और दूसरा होता है बैक्टीरिसाइडल। इनका क्या मतलब है? जब आप बात करते हो बैक्टीरियोस्टैटिक की, तो इसका मतलब है कि ये bacteria की ग्रोथ को इनहिबिट करते हैं। देखिए, bacteria बाइनरी फिजन करते हैं। एक bacteria है, ये रिप्रोडक्शन कर करके दो bacteria बनाएगा, तो यहाँ से एक से दो हुए। इस वाले का फिर से रिप्रोडक्शन होगा तो ये दो बनाएगा, इसका दो बनाएगा, फिर ये दो बनाएंगे। इस तरीके से इंडिविजुअल जो बना था वो आगे जा करके दो दो bacteria बनाते जाएगा। तो आप देख रहे हैं कि इनका मल्टीप्लिकेशन कितना फास्ट हो रहा है। तो हमारे जो ऐसे ड्रग हैं जो बैक्टीरियोस्टैटिक की कैटेगरी में रखे गए हैं, वो इनको यहीं पे ग्रोथ को स्टॉप करते हैं जिस पॉइंट पे हम उनको लेते हैं। ये इनके फर्दर ग्रोथ को इनहिबिट कर देंगे, लेकिन इनको अभी पूरी तरह से किल नहीं किया गया है। जबकि जो दूसरा क्लास है बैक्टीरिसाइडल का, ये ऐसे ड्रग हैं जो bacteria की ग्रोथ को पूरी तरह से अफेक्ट करने के लिए इनको पूरी तरह से खत्म कर देते हैं, मतलब उनको पूरा किल कर देते हैं। तो यहां से आप देखोगे तो इनको वो इस तरीके से किल करना स्टार्ट कर देंगे और पूरी तरह से bacteria के इन्फेक्शन को खत्म कर देंगे। वो कहलाता है बैक्टीरिसाइडल। तो हमारा जो आज का ड्रग है Ampicillin is example of bactericidal. ये तो हो गया उनको कि बैक्टीरिसाइडल है या फिर स्टैटिक है, उनके जो स्पेक्ट्रम है यानी कि इसकी यूज करने की एबिलिटी है उसके हिसाब से इसको फिर से दो क्लास में क्लासिफाई कर सकते हैं अलग तरीके से। वो होता है एक नैरो स्पेक्ट्रम और दूसरा होता है ब्रॉड स्पेक्ट्रम। इसका क्या मतलब है?
नैरो स्पेक्ट्रम antibiotics या तो फिर ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibiotics, आप इनके नाम को पकड़ लीजिए। नैरो स्पेक्ट्रम में स्पेक्ट्रम को थोड़ी देर के लिए अगर छोड़ दें, नैरो या ब्रॉड को समझें तो उसका क्या मतलब है। अगर ये लाइन और ये लाइन के बीच में आप डिस्टेंस देखेंगे तो आपको इतना डिस्टेंस दिखाई दे रहा है। अगर ये लाइन और इस लाइन के बीच में आप डिस्टेंस देखेंगे तो आपको डिस्टेंस थोड़ा ज़्यादा दिख रहा है। तो अगर नैरो और ब्रॉड के के रिस्पेक्ट में आपसे पूछूं कौन नैरो है कौन ब्रॉड है, तो डेफिनेटली आप पहला वालों को नैरो बोलेंगे और दूसरे वाले को ब्रॉड बोलेंगे, यानी कि कम चौड़ा है और ये ज़्यादा चौड़ा है। इसको ऐसा समझिए कि ये कम जगह घेरता है और ये ज़्यादा जगह कवर करता है। तो नैरो स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक कहने का मतलब है जब कभी भी आपका एंटीबायोटिक किसी स्पेसिफिक तरीके के bacteria की ग्रोथ को इनहिबिट करे और उनकी संख्या कम हो, यानी कि कम तरीके के बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करे, तो वो नैरो स्पेक्ट्रम है। लेकिन अगर वही एंटीबायोटिक अलग अलग तरीके के bacteria की वजह से होने वाले इन्फेक्शन को खत्म करने में यूज हो रहा है तो definitely that is called as a broad spectrum. यहाँ पे हमारा जो एम्पॉक्सिन 500 है या कह लूँ कि Ampicillin Cloxacillin का जो कॉम्बिनेशन है वो कई तरह के इन्फेक्शन, जिसमें आपके ear infection, nose infection, throat infection, bone infection, lung infection या फिर आपके पोस्ट ऑपरेटिव वुंड इन्फेक्शन में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है रिकवरी करने के लिए। इसका मतलब है कि जब कभी भी आपको कोई ऑपरेशन थिएटर से निकल करके आना पड़ेगा, चाहे वो ऑपरेशन माइनर हो या मेजर, स्पेसिफिकली मेजर की हम बात करते हैं, तो उस ऑपरेशन के बाद पोस्ट ऑपरेटिव ऑपरेशन का सक्सेसफुल हो जाने के बाद जो वुंड है उस वुंड में कोई इन्फेक्शन ना हो, उसके लिए भी ये ड्रग दिए जाते हैं। और ये इन्फेक्शन एक पार्ट से दूसरे पार्ट में ना भी फैले, इसका भी विशेष ध्यान रखा जाता है। तो ये एम्पॉक्सिन 500 बहुत तरीके के इन्फेक्शन के लिए काम आता है, इसीलिए इसे हम कहते हैं ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibiotics. अब ये भी देख लीजिए कि इसका कौन-कौन सा एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट है और उनका कौन-कौन सा काम है। एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट तो हमने बात कर ही ली Ampicillin और Cloxacillin के बारे में। ये दोनों किस क्लास को रिप्रेजेंट करते हैं? ये दोनों एक बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक को रिप्रेजेंट करते हैं। ये पेनिसिलिन की कैटेगरी के ही ड्रग हैं। पेनिसिलिन के बारे में तो आपने सुना होगा। पेनिसिलिन ये एक ऐसा ड्रग है जो मिरेकल ड्रग भी कहलाता है। मिरेकल ड्रग क्यों? क्योंकि ये एक ऐसा ड्रग है जो सेरेंडिपिटी के थ्रू डेवलप हुआ था, यानी कि कोई इंटेंशनली सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग इसके बारे में काम नहीं कर रहे थे, वो एक दुर्घटनावश हो गया, जो भी हो एडवांटेज तो हम सबको मिला, तो वह सेरेंडिपिटी है। इसके बहुत सारे एस्पेक्ट बेनिफिशियल हैं और कुछ ही इसके लिमिटेशन है रिगार्डिंग साइड इफेक्ट और एडीआर। तो ये एक मिरेकल ड्रग है। ये बीटा लैक्टम antibiotics हैं और इनके काम करने का तरीका ये है कि ये bacteria के सेल वॉल के सिंथेसिस को अफेक्ट करते हैं, इनहिबिट करते हैं। अब मैंने जैसा पहले कहा था बैक्टीरियोस्टेटिक और बैक्टीरियासिडल, तो ये इसी क्लास का ड्रग है बैक्टीरियासिडल का, मतलब bacteria को किल कर देगा। तो bacteria किल कैसे होंगे? कोई भी ऐसा काम जो bacteria के रेस्पेक्ट में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो, उसके जीने या मरने की नौबत वाली सिचुएशन हो, अगर आप उस की पॉइंट को अफेक्ट कर देंगे तो वो उसकी जान ले लेगा।
जैसे अगर मैं एग्जांपल की बात करूं तो हम किसी काल्पनिक व्यक्ति के हाथ पैर को अगर थोड़ा नुकसान पहुंचाएं तो उससे उसके मूवमेंट में फ़र्क पड़ सकता है। हो सकता है कि वो एक जगह से दूसरी जगह पर ना चल पाए, लेकिन उसकी लाइफ अभी भी है। लेकिन अगर हम उसके ब्रेन को अफेक्ट कर दें बहुत सीरियल तरीके से, तो हो सकता है कि उसकी जो वाइटल एक्टिविटीज़ है बॉडी के दूसरे ऑर्गन के फंक्शन को कंट्रोल करने का, वो ख़राब हो जाए, उससे उसकी डेथ हो जाए। तो मतलब आपने की पॉइंट को अफेक्ट कर दिया। ये जो पेनिसिलिन है, बीटा लैक्टम antibiotics है, Ampicillin है, वो कैसे काम करते हैं? वो इसी सेल वॉल के सिंथेसिस को अफेक्ट करते हैं। इसको समझाने के लिए एकदम रफ में एग्जांपल लेते हैं, एक एग का एग्जांपल लेते हैं। ये मेरे पास एक एग है और उसके एग के अंदर अनबॉइल्ड एग है, कच्चा एग है, तो इसमें हम क्या करें, इसके अंदर होगा हमारा एल्बुमिन और उसके अंदर होगा योक सस्पेंडेड। तो इसको इस तरीके से समझें, ये हमारा आउटर कवरिंग है, या इसको हम लोग बोल सकते हैं सेल, आउटर सेल मान लीजिए। ये हमारा एल्बुमिन है और ये हमारा योक है। ये अभी जब तक इंटैक्ट है तब तक सेफ है, तभी तो वो ट्रांसपोर्ट में एक जगह से दूसरी जगह जाता है। कल्पना कीजिए कि इस आउटर शेल का कवर का क्या काम होता है। ये कवर बाहर से आने वाले फिजिकल या फिर कोई भी केमिकल जिसमें आप रंग वंग डाल दो, कुछ भी डाल दो, तो वो उसको अंदर के एल्बुमिन और योक तक जाने नहीं देगा। मतलब इसने क्या किया, एक प्रकार से इसको प्रोटेक्शन देने का काम किया। लेकिन अगर गलती से या इंटेंशनली मैंने इस बाहर, देखिएगा जरा आप इस पे से ध्यान दीजिएगा, अगर मैंने इंटेंशनली इसके इस आउटर लेयर को यूं गायब कर दिया, तोड़ दिया, तो अब क्या होगा? अब इसके जितने भी कॉन्स्टिट्यूएंट थे, फिलहाल यहाँ पे तो एल्बुमिन और योक थे, वो तो डिस्पर्स हो जाएंगे। अब यहाँ पे आप उसको छू लोगे तो वो डैमेज हो जाएगा, कलर डाल दोगे, पानी डाल दोगे तो वो भी डैमेज हो जाएगा। तो आप अब क्या कर सकते हो, अब इसकी एग्जिस्टेंस तो खत्म, अब इससे दोबारा कोई चिकन बनने की संभावना है क्या? बिल्कुल भी नहीं। तो आपने उसके वाइटल पार्ट जो कि सेल था, इसको डैमेज कर दिया। अगर मैं यही चीज सेम टू सेम bacteria के रिस्पेक्ट में ध्यान दूं तो bacteria, जैसा मैंने कहा, एक ऐसा microorganism है जो हमारे शरीर के कुछ स्पेसिफिक पार्ट्स को अफेक्ट करता है और अपने लिए कुछ न्यूट्रिएंट को यूज करता रहता है, मल्टीप्लिकेशन करता रहता है। तो उसका भी एक सेल वॉल है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण होता है उसको प्रोटेक्शन देने के लिए। अगर हम इसके सेल वॉल के सिंथेसिस को अफेक्ट कर दें तो वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा और उससे उसकी डेथ हो जाएगी। इसीलिए हमारा ये जो आपका ड्रग है वो bacterial सेल के अंदर रखा जाता है। अब यहाँ पे एक चीज़ और समझिए कि ये आपके bacteria के ग्रोथ के लिए क्यों इतना इंपॉर्टेंट है। <coughs> सेल वॉल बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट प्ले करेगा। जब कभी भी कोई फिजिकल इंजरी आ रही होगी तो वो उससे आपके पर्टिकुलर bacteria को बचा रहा होगा। अभी आप bacteria के रिस्पेक्ट में समझ रहे हैं, कोई केमिकल अगर हम दे रहे हैं तो इससे उस bacteria को बचाने का काम कर रहा होगा। तो आपके किए गए एफर्ट को नलीफाई करने का काम कौन कर रहा है? ये सेल वॉल कर रहा है। बट अगर हम इस तरह के एम्पॉक्सिन को दे देते हैं, ड्रग दे देते हैं, तो ये एम्पॉक्सिन यहाँ पे जाकर के इसके सेल वॉल के सिंथेसिस को अफेक्ट करेगा, इनहिबिट कर देगा और सेल वॉल गायब हो जाएगा, इस तरह से खत्म हो जाएंगे। ये हमारे इसके काम करने के तरीके हैं। अब दूसरा जो ड्रग है हमारा Cloxacillin, वो भी इसी कैटेगरी का ही है, लेकिन वो एक स्पेसिफिक फीचर अपने पास रखता है, वो है beta lactamase inhibitors. Beta lactamase inhibitor का क्या मतलब होता है? बीटा लैक्टामेज, ये भी आप चाहे तो एक बार नोट कर लीजिए यहाँ पे, बीटा लैक्टम एज। यहाँ पे मैंने अलग अलग किया है। बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक कौन है हमारा? पेनिसिलिन, जिसके एग्जांपल है हमारे एम्पेसिलिन, ये बीटा लैक्टम है। लेकिन बीटा लैक्टमेज अलग है, बीटा लैक्टम ये अलग है और बीटा लैक्टमेज अलग है। बीटा लैक्टमेज कहने का मतलब है ये एज लगा हुआ चीज हमें ये दिखाता है कि ये एक स्पेसिफिक एंजाइम है। जब कभी भी किसी के पास बीटा लैक्टमेज एंजाइम होगा या बीटा लैक्टमेज bacteria होगा तो वो हमारे बीटा लैक्टम रिंग को ब्रेक करने का काम कर रहा होगा, लाइज, लाइसिस करने का काम कर रहा होगा और उससे हमारा जो पेनिसिलिन है या कैटेगरी के ड्रग हैं वो अफेक्ट नहीं कर पाएंगे, आपके microorganism को किल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ज़्यादा बीटा लैक्टम रिंग पे काम करने वाले ड्रग, तो बीटा लैक्टम रिंग को ही ये हमारा जो bacteria के पास एंजाइम है वो तोड़ दे रहा है, तो पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन अफेक्ट हो जाएगा और उसके कारण से हमारा ड्रग की एफिकेसी हमको देखने को नहीं मिलेगी। और हमारा जो ये Cloxacillin ड्रग है ये इसी के इनिबिशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। इनिबिशन का रिस्पॉन्सिबल है मतलब ये हमारे उस एंजाइम को इनिबिट करता है जो बीटा लैक्टामेज के लिए एक्टिविटी के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो उसको भी अफेक्ट करके ये हमारे bacteria की ग्रोथ को इनिबिट करेगा। बहुत ही महत्वपूर्ण तरीके से ये आपके ड्रग हैं और ये आपके जो इन्फेक्शन है बॉडी में उसको इरेडिकेट करने के लिए करते हैं। तो ये तो बात हो गई उसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की। अब हम बात कर लेते हैं कुछ बेसिक और इन्फॉर्मेशन की कि इसके क्या-क्या साइड इफेक्ट देखने को मिलेंगे। ये एक शेड्यूल एच कैटेगरी का ड्रग है, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं। इसका मतलब है कि ये ऐसा ड्रग है जो आपको तभी लेना चाहिए जब आपके डॉक्टर ने आपको प्रिस्क्राइब किया हुआ हो, अदरवाइज इसको आप ना लें। सेल्फ मेडिकेशन किसी भी ड्रग का सही नहीं होता है और हर एक ड्रग का अपना एक स्पेसिफिक डोज इसलिए दिया जाता है कि वो उसके हिसाब से काम करें। अगर आपका इन्फेक्शन कम या ज़्यादा है तो ये डोज आपके लिए सही नहीं होगा। इसके कॉन्स्टिट्यूएंट की बात की थी हमने, उनका कंसंट्रेशन भी आपको बता दूं। यहाँ पे देखिए आपका जो Ampicillin है इसका कंसंट्रेशन 250 mg है, Cloxacillin का जो कंसंट्रेशन है वो भी 250 mg है। तो आपका कंडीशन क्या है उसके हिसाब से डोज का जो सिलेक्शन है वो अलग-अलग हो सकता है। इसमें कुछ कॉमन साइड इफेक्ट देखने को मिलेंगे, जैसे एलर्जिक रिस्पॉन्स। अगर आपको Ampicillin पेनिसिलिन से एलर्जी है, कुछ लोगों को होती है, तो इसे अवॉइड करें। रैशेस हो सकते हैं, स्टमक पेन देखने को मिल सकता है, नोजिया भी हो सकती है, किसी किसी को डायरिया की प्रॉब्लम भी हो सकती है। एक चीज़ का और विशेष ध्यान रखें कि जैसा आपके डॉक्टर ने सजेस्ट किया है बिल्कुल वैसा ही आप इसका लें, और अगर आपको एक मॉर्निंग टाइम में या किसी पर्टिकुलर रेजिमेंट में दिया गया है तो उस रेजिमेंट को पूरा जरूर करें। रेजिमेंट कहने का क्या मतलब होता है? जब कभी भी हम स्पेसिफिकली एंटीबायोटिक के रेस्पेक्ट में बात करते हैं तो इसका मतलब होता है कि वो अपना कोर्स पूरा करें। जैसे अगर आपके डॉक्टर ने आपको एक पर्ची दे दी या फिर आप किसी को पर्ची दे रहे हैं तो ये साफ साफ बताएं, ये जो हमने दिया है कि Ampicillin या Ampoxin जो भी है ये दिन में 3 बार लेना है, दिन में 2 बार लेना है, 5 दिन तक लेना है, जो भी एग्जाम्पल की हम बात कर रहे हैं, तो आपको वो कोर्स पूरा करना है। सपोज आपको 2 लेने के लिए बोला, सुबह शाम 5 दिन के लिए, आपको 3 दिन में आराम मिल गया तो आपने सोचा कि अब मैं आगे डोज क्यों लूं, तो वो ऐसा न करिएगा। अगर आपको आपके सीवियरिटी के अकॉर्डिंगली 5 दिन का 3 दिन का जो भी कोर्स दिया गया है उस पूरे कोर्स को जरूर पूरा करें, वरना इससे आपका जो इफेक्ट है वो हैम्पर हो सकता है।
ये हो गया एम्पॉक्सिन के बारे में बेसिक जानकारी। अब इसको लेना कैसा है, इसको आप दो तरीके से ले सकते हैं, एम्प्टी स्टमक भी और खाना खाने के बाद भी। ये डिपेंड करता है कि आपको कोई और जीआई से एसोसिएट कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। अगर आपको अल्सर है या कुछ और है तो आप खाना खाने के बाद ले सकते हैं, लेकिन अगर आपको अल्सर नहीं है या कोई ऐसी स्पेसिफिक कंडीशन नहीं है तो आपको लगभग लगभग 30 से 60 मिनट पहले खाने के लिए लेना चाहिए, मतलब आधा से एक घंटा पहले लेना चाहिए <coughs> क्योंकि ये जो आपका ड्रग है इसके एब्जॉर्प्शन को थोड़ा सा अफेक्ट करता है हमारा फूड, और ये एक कैप्सूल है तो इसलिए आपको पूरा का पूरा कैप्सूल को स्वेलो कर लेना है, कोई भी इसको क्रश करके वाटर में डाल करके नहीं लेना है। इसके कुछ स्पेसिफिक प्रिकॉशनरी वार्निंग भी हैं, जैसे अगर आप लैक्टेटिंग वुमेन हैं, अगर आप प्रेग्नेंट वुमेन हैं, तो फिर थोड़ा सा आप इसको डॉक्टर के सलाह से विशेष ध्यान लेकर के लें, क्योंकि यहाँ पे आपकी कंडीशन बिल्कुल अलग हो जाती है। आपकी कंडीशन नॉर्मल इंडिविजुअल की ना रह करके एक प्रेगनेंसी के केस में आ जाती है जहाँ पे एक फीटस अंदर में ग्रो हो रहा होता है। तो ऐसे सभी ड्रग जो कि प्रेगनेंसी में सूटेबल नहीं है उनको लेने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह जरूर ले लिया करें। सो आज के वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much for watching this video. नमस्कार, टेक केयर।